अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम बनाएंगे easy and simple crispy onion pakora. चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए तीन बड़े ऑनियन स्लाइस किए हुए, थोड़ा सा पुदीना। पुदीना डालने से टेस्ट और बेहतर आएगा, तो ये ऑप्शनल रहेगा पुदीना, अगर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने पुदीना लिए हैं थोड़े से पत्ते और थोड़ा हरा धनिया। और अब हम डालेंगे 2pinch सोडा और three by four spoon red chilli. इसके बाद डालेंगे वन बाई फोर्थ haldi, स्वाद अनुसार नमक। और अब हम यहाँ पर डालेंगे 2 टीस्पून rava यानी कि soji. ये soji डालने से हमारे जो pakode हैं वो अच्छे से क्रिस्पी होके निकलेंगे बाहर। तो यहाँ पर मैंने 3 टीस्पून चने का आटा डाला है यानी कि besan powder. अच्छा, तो अब सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करके हम इसको साइड में रख देते हैं। इसके बाद हम ये यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे, गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई में तेल डाल देंगे। इंग्रेडिएंट्स मैं फिर से डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, प्लीज़ चेक कर लीजिए। अच्छा, तो यहाँ पर तेल डालने के बाद हम गैस को यहाँ पर medium flame पे रख देते हैं और तेल को अच्छे से गरम कर लेते हैं। तो तेल गरम होने के बाद जो हम इंग्रेडिएंट मिक्स करके रखे हैं उस इंग्रेडिएंट्स को अपने हाथ में थोड़ा थोड़ा सा लेके कढ़ाई में डालना है। तो चलिए, हमारा यहाँ पर तेल गरम हो चुका है, तो अब हम pakode बना के डालते हैं। ये देखिए, जब भी आप डालोगे ना तो थोड़ी थोड़ी दूर डालिएगा ताकि एक दूसरे के साथ लग के ख़राब ना हो जाए। अच्छा, तो अब यहाँ पर हम 15 से 20 सेकेंड इसको पकने देते हैं। उसके बाद टर्न करके फिर से हम 15 से 20 सेकेंड पका लेंगे। ये देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं। थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद इसको आप एक प्लेट में टिश्यू पेपर्स रख के काट लीजिए ताकि इसमें जो भी तेल है ना वो अब्जॉर्ब हो जाए। ये देखिए हमारे pakode तैयार हो गए हैं। तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।